नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपके स्लाथ साक्षी और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन लाइफ आज की वीडियो में हम बात करेंगे कॉंग्रेस पार्टी किस वक्त कॉंग्रेस पार्टी में जो है घामासान चुल रहा है तो उसे बीच राहूल गांधी लगतार तो यातरा के लिए लगतार यातरा कर रहे हैं सड़क पर उतर कर रहा रोज आना जो है कई दिनों से वो भारत जोड़ो यातरा पे निकले हुए हैं और इसी बीच अब फिर से जब भारत जोड़ो यातरा के लिए वो निकल रहे थे तो एक का रिपोर्चर वहां आ जाता है और वहां उनको Mr. Rahul Mr. Rahul करके आवाज लगाता है काफी दूर से वो इंटर्वे लेने की कोशिश करता है जिसमें ये साब दिखाई देता है कि Rahul गांदे उस सवाल को इगनोर करते हुए नजर आ रहे हैं ये दावा उस चैनल ने किया जिसका विरोध फिलहाल Congress Party करती नजर आ रही है कि वो इसको ऐसा कैसे कह सकते है आपको बता दे ये एक चानल है जो यहाँ पर Mr. Rahul करके उन्हें आवाज देने की कोशिश कर रहा था और उनसे सवाल पूछने की कोशिश कर रहा था जहां Congress ने सवाल उठाए उन पर और उनके दावे को गलच है राया कि वो क्या कह रहे है और यहाँ पर Rahul गांधी उन सवालों का जो रिपोर्चर ने पूछे थे उनको इग्नोर करते हुए नजर आए उन्होंने जवाब देना सही नहीं समझा इसे भीश आपको बता दे Congress में जहां Rahul गांधी यहां भारजोड यात्रा की रेस में लगे हैं तो वही सोनिया गांधी लगी हुई है अपने जो राष्ट्र अध्यक्ष हैं उनके उमीदवारों को चुनने में और इसी के साथ राजस्तान का मुख्य मंतरी चुनने में इस वार इस टाइम इस वक्त कॉंगरेस के पास बहुत सारे काम है करने के लिए लेकिन उनको बहुत समय लग रहा है मामला सुलजाने में आपको बता दे कि कॉंगरेस में जहां अशोग गहलोत और सचिन पाइलेट राजिस्थान के मुख्य मंत्री और राजिस्थान के दिगज नेता के बीच में कई ऐसी छीजे चल रही है जो एक दूसरे को जो है दोनों ही मुख्य मंत्री बनने की रेस में हैं तो वहीं अशोग गहलोत की तरह से दिखता है कि वो पूची हुई है कि आखिर कौन होगा जो वहां पर बैठेगा इसी के साथ आपको बता दे कि राहूल गांदी जिस तरह से प्रचार प्रसार कर रही है इंतजार रहेगा कि आखिर किस तरह से जो है आगे चुनावों के लिए उनकी यह तैयारियां है यह सफल होती है यह रं